धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं akram raees khan. क्या मोदी सरकार के जो मंत्री हैं वो बाबा रामदेव के एम्बेसडर बन के रह गए हैं या उनकी दवा का प्रचार प्रसार करने वाले मंत्री बन गए हैं? ये बात इसलिए खड़ी हो रही है क्योंकि शिक्षा मंत्रालय की तरफ से एक ट्वीट किया गया, कहा गया है कि 250 मरीज जो हरिद्वार के अंदर भर्ती हैं उनको कोरोनिल दी जाए। जानते हैं ना आप कोरोनिल के बारे में, जो बाबा रामदेव ने दवाई बनाई है जिसमें दावा किया है कि वो कोरोना का इलाज करती है। लेकिन जब इस दवाई पर सवाल डब्ल्यू एच ओ उठा चुका है, जब इस दवाई को लेकर आई सी एम आर ने कोई गाइडलाइन जारी नहीं की है, जब इस दवाई को लेकर I M A लगातार सवाल उठा रहा है, तो फिर इस दवाई के प्रचार प्रसार करने की जिम्मेदारी मोदी सरकार के मंत्रियों ने क्यों उठा रखी है और कैसे कैसे उठा रखी है, वही आपके सामने रखने जा रहा हूं। चलते हैं खबर के पहले हिस्से की तरफ। तो खबर के पहले हिस्से के मुताबिक ये है कि शिक्षा मंत्रालय की तरफ से एक आदेश जारी किया गया है, या यूं कह सकते हैं कि शिक्षा मंत्री की तरफ से एक आदेश जारी किया गया है और उस आदेश में जो जनसत्ता में छपी हुई खबर के मुताबिक कहा गया है कि शिक्षा मंत्रालय की तरफ से एक ट्वीट किया गया है जिसमें कहा गया है उत्तराखंड के जो हरिद्वार में मरीज़ भर्ती हैं, 250 के करीब, 250 के करीब कोरोना मरीज़ हैं, उनका जो सामान्य इलाज चल रहा है, तो भाई अंग्रेज़ी दवाई चल रही है वो तो चलाते रहो, साथ में रामदेव की कोरोनिल भी उन लोगों को दी जाए। यह आदेश रमेश पोखरियाल निशंक की ओर से जारी करने की बात कही गई है। रमेश पोखरियाल निशंक वर्तमान समय में शिक्षा मंत्री हैं देश के, जो एच आर डी मिनिस्टर बोला करते थे जिन्हें, इन्होंने मंत्रालय का नाम ही बदल दिया। नाम ही बदलने के लिए तो आए, इसके अलावा कुछ होता नहीं है इनसे। दूसरे उत्तराखंड के पूर्व सीएम भी आप इनको कह सकते हैं। और ये आजकल कुछ धर्म क्रम में ज़्यादा लगे हुए हैं। शिक्षा को, नई शिक्षा नीति जो आई है उसमें आप देख सकते हैं इन्होंने क्या किया है, हज़ारों साल पुराना इतिहास गा रहे हैं, भविष्य का कुछ पता है नहीं। तो इन्होंने रामदेव की कोरोनिल दी जाने की बात कही है, बाकायदा ट्वीट करके ये बात कही गई है शिक्षा मंत्रालय के जरिए। ये पहला मौका नहीं है जब केंद्र सरकार के या यूं कहें मोदी सरकार के किसी मंत्री ने कोरोनिल की इस तरीके से तारीफ की है, उसको आगे बढ़ाने की कोशिश की। इससे पहले ये तस्वीर देखिए, आपने देखा होगा जिस दिन बाबा रामदेव ने इस दवाई को लॉन्च किया उस दिन केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, डॉक्टर हर्षवर्धन जो खुद स्वास्थ्य मंत्री हैं, वो भी मौजूद थे और उन्हीं की मौजूदगी में ये दवा लॉन्च की गई थी, जिसमें रामदेव ने बहुत बड़े-बड़े दावे किए थे कि ये प्रमाण पत्र मिल गया, वो प्रमाण पत्र मिल गया, ये हंगामा हो गया, वो हंगामा हो गया और अब ये दवाई सबको ठीक कर देगी। लेकिन बाद में उसमें बहुत सारा हंगामा खड़ा हुआ, तो फिर उसके बाद सवाल पूछे गए थे स्वास्थ्य मंत्री से। तो ये खबर का पहला हिस्सा है जिसके ज़रिए आप ये समझ सकते हैं कि मोदी सरकार के मंत्री जो हैं एक तरीके से प्रचारक प्रसारक बन के रह गए हैं रामदेव के। अब क्यों रह गए हैं वो आप सोचिएगा, अगली खबर का रुख कर लेते हैं।
यहाँ आपके सामने डब्ल्यू एच ओ और आई सी एम आर का कुछ हाल रख देते हैं। डब्ल्यू एच ओ आप जानते ही हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उसका सर्टिफिकेट मिलने का, manufacturing good manufacturing practice certificate मिलने का दावा रामदेव ने किया और कहा कि उनकी दवाई को डब्ल्यू एच ओ ने सर्टिफिकेट दे दिया, जिसके बाद एक हंगामा खड़ा हो गया। तो डब्ल्यू एच ओ की तरफ से सफाई दी गई कि उसने जो अंग्रेज़ी दवाइयाँ हैं, जो एलोपैथी वाला इलाज है, उसके अलावा किसी भी प्राकृतिक तौर पर बनाई गई पारंपरिक दवाओं को कोई मंजूरी नहीं दी है, ना ही उसके बारे में किसी को कहा है। इसके बाद बालकृष्ण सामने आए, उन्होंने कहा कोई डब्ल्यू एच ओ किसी दवाई को मंजूरी देता है क्या? उसका काम है देश भर, दुनिया भर के अंदर जो है स्वास्थ्य सेवाएं बेहतर करने की और आम लोगों को स्वास्थ्य सेवाएं जो है उपलब्ध कराने पर विचार करने की, इसी की सलाह देने की, वो कोई दवाई की मंजूरी नहीं देता। ऐसे फिर क्यों कहा गया था कि गुड मैन्युफैक्चरिंग जो है प्रैक्टिस सर्टिफिकेट दे दिया गया है? तो ये एक चीज़ है, डब्ल्यू एच ओ ने इनको नहीं दिया। दूसरा, 17 मई 2019, ये खबर मैं आपके सामने आज रख रहा हूँ 19 को, 17 मई 2019 का मामला है। आप देख सकते हैं नई गाइडलाइन जो जारी की है आई सी एम आर ने, उस आई सी एम आर की गाइडलाइन के मुताबिक ये कहा गया है कि अब कोरोना का इलाज प्लाज्मा से नहीं किया जाएगा, लेकिन कहीं भी उसमें नहीं लिखा गया है कि क्रोनिल भी एक ऐसी दवाई होगी जिससे कोरोना का इलाज किया जाएगा, कोई लिस्ट में जिक्र नहीं है। देखा होगा आपने अभी हाल फिलहाल में प्राइम टाइम शो रवीश कुमार ने दिखाया है कि कैसे स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि डार्क चॉकलेट खाइए, ये तमाम चीज़ें कीजिए, लेकिन उनके ज़रिए भी कहीं नहीं जो है लिखित रूप में ऐसा कहा गया है कि कोरोनिल का इलाज, कोरोनिल का प्रयोग किया जा सकता है कोरोना के इलाज में। तो यहाँ कई सारे सवाल अब खड़े हो रहे हैं। जब ये दवाई सामने आई थी उस दौरान का भी आपको मामला पता होगा। उस वक्त आयुष मंत्रालय ने क्या आ, कहा था? आयुष मंत्रालय ने कहा था कि ये कोरोनिल की दवा नहीं है। तो रामदेव ने पलट के जवाब दिया था कि हम भी कहाँ कह रहे हैं ये कोरोनिल की दवा है, ये तो इम्यूनिटी बूस्टर के तौर पे हम लोगों ने बनाई है, इससे इम्यूनिटी बढ़ सकती है। अब चलते हैं खबर के अगले हिस्से की तरफ। तो अभी तक आपने जान लिया कि किस तरीके से मोदी सरकार के मंत्री दवा को बढ़ावा दे रहे हैं और ये तक जान लिया कि डब्ल्यू एच ओ और आई सी एम आर इस दवा को लेकर क्या कहता है। अब बात कर लेते हैं I M A की, यानी कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की। भाई डॉक्टरों की इससे बड़ी संस्था कोई है नहीं। जब स्वास्थ्य मंत्री मौजूदगी में इस दवा को रामदेव ने लॉन्च किया तो I M A ने स्वास्थ्य मंत्री की मौजूदगी पर सवाल खड़े कर दिए। पूछा कि क्या वो कोरोनिल को आ, कोरोना की दवा मानते हैं, क्योंकि रामदेव ने बड़े-बड़े वादे किए थे, दावे किए थे। उन्होंने कहा अवैज्ञानिक दवा है ये, इसका कहीं कोई क्लिनिकल ट्रायल नहीं हुआ है। क्या स्वास्थ्य मंत्री ये, ये कह रहे हैं कि ये वैज्ञानिक तौर पर सही दवा है और इसका कोई क्लिनिकल ट्रायल हुआ है? हुआ है तो इसको क्लियर करना चाहिए, स्पष्ट करना चाहिए। स्वास्थ्य मंत्री से उन्होंने जवाब पूछा था। साथ ही कहा था कि ये भारतीय चिकित्सा परिषद के नियमों का खुला उल्लंघन है और इसको लेकर वो पत्र लिखने जा रहे हैं ताकि भारतीय चिकित्सा आयोग इस पूरे मामले पर जाँच कर कार्रवाई कर सके। तो ये भी आपको क्लियर हो गया कि आईएमए भी सवाल उठा रहा है। वो भोंपू मीडिया के दलाल चाटुकार दंगाई पत्रकार वो अलग बात है कि रोज़ाना लेके बैठ जाते हैं रामदेव को और उनके ज़रिए उनकी उस दवा का प्रचार प्रसार करते हैं। ये तमाम एजेंडा चल ही रहा है, आप लोग जानते ही हैं क्यों चल रहा है, क्योंकि इस वक्त सबसे बड़े जो विज्ञापनदाता हैं वो रामदेव बन गए हैं।
लेकिन तमाम चीज़ें जो निकल के आ रही हैं कि कोरोनिल को कैसे पेश किया जा रहा है, जब कोरोनिल जो है वो कोरोना में इस्तेमाल नहीं हो सकती तो उसको बाज़ार में क्यों बिकने दिया जा रहा है, तमाम मेडिकल स्टोर पर खुलेआम बिक रहे, और किस आधार पर आखिर शिक्षा मंत्री या शिक्षा मंत्रालय की तरफ से कहा गया कि ढाई सौ लोगों को कोरोनिल दी जाए। दो सवाल और बड़े पैदा हो जाते हैं। क्या केंद्र सरकार का शिक्षा मंत्रालय किसी भी राज्य सरकार को ये कह सकता है कि आप इस दवा का इस्तेमाल करें, या किसी ज़िले को कह सकता है? क्या ये पूरा जो हमारा फेडरल स्ट्रक्चर बना हुआ है क्या उसको तोड़ने की कोशिश नहीं की जा रही है? पर आजकल तो जब आप देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री सीधे डीएम से बात कर रहे हैं तो फिर मामला ही बचा क्या, मुख्यमंत्री का रोल ही खत्म हो गया, मंत्रियों का प्रदेश के रोल ही खत्म हो गया, सारा काम प्रधानमंत्री अपने हाथ में ले ले रहे हैं। तो यहाँ शिक्षा मंत्रालय जो ऐसा कर रहा है तो इससे कौन सी दिक्कत है? लेकिन बड़ा सवाल यही कि आखिर क्यों प्रचार प्रसार कर रहे हैं मोदी सरकार के मंत्री रामदेव की कोरोनिल का, ये स्पष्ट होना चाहिए। बने रहेगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने होऊंगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।